नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक आज बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस आया है जेएसएससी की तरफ से और एक नया वैकेंसी आया है, तो उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का कौन सा वैकेंसी है, उसका जो क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन भर सकता है और उसका सिलेबस क्या है, इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, पोस्ट का नाम है झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2020, विज्ञापन संख्या है तेरह दो हज़ार बाईस और इसको शॉर्ट में कहेंगे जे एल ए सी ई। दोस्तों, ये कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग के द्वारा निकाला गया है और जो परीक्षा का शुल्क होगा इसका सौ रुपया है। जैसे जेएसएससी के हर परीक्षा में जो परीक्षा शुल्क लगता है सौ रुपया, तो इसमें भी सौ रुपया दिया गया है जो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के बच्चों के लिए, और अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए ये पचास रुपया परीक्षा शुल्क रखा गया है। तो इसके बाद हम देखते हैं रिक्तियों का विवरण। तो टोटल कितना वैकेंसी है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे शॉर्ट में। दोस्तों, प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र के जो हैं उसमें कुल 230 सीट है। उतना डिटेल में हम चर्चा नहीं करेंगे, बस जो टोटल सीट है वो बता रहे हैं। टोटल सीट है 230। उसके बाद अगला पोस्ट है प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र। एक है हुआ भौतिक शास्त्र का, दूसरा हुआ रसायन शास्त्र का। तो रसायन शास्त्र में भी 230 सीट है और बाकी आप डिटेल में नोटिस में देख लीजिएगा, अभी शॉर्ट में बता रहे हैं। उसके बाद है प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान, इसमें भी कुल 230 सीट है, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों में 230 सीट करके है। तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी है और जो साइंस वाले विद्यार्थी हैं उस उनके लिए बहुत ही खुशखबरी है। तो उसके बाद हम देखते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कि इस वैकेंसी को कौन-कौन भर सकता है। तो दोस्तों, पहला जो वैकेंसी है प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र, तो इसके लिए और जो प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र और बायोलॉजी के लिए, तो तीनों का यहाँ पर जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के बारे में दिया है कि राज्य सरकार या केंद्र सरकार या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विश्वविद्यालय या महाविद्यालय से भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान में से किन्हीं दो विषयों पर 50% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि आप भौतिक या रसायन शास्त्र में ऑनर्स होना ज़रूरी नहीं है, आपका बस दो विषय होना चाहिए। इन तीन में से दो विषय आपके होना चाहिए ग्रेजुएशन में, भौतिक, रसायन शास्त्र और जीव जीव विज्ञान। इन तीन विषयों में से दो विषय पर आपको 50% अंक होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। तो इसके बारे में आगे और देखते हैं कि प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान, तो दोस्तों तीनों के लिए क्राइटेरिया सेम है और जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के विद्यार्थी हैं उनके लिए न्यूनतम अंकों का जो प्रतिशत रखा गया है 45, बस इतना ही अंतर है। तो इसका हम फिर से एक बार बता देते हैं, जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इन तीन में से दो विषय आपके ग्रेजुएशन में होना ज़रूरी है और जो जनरल और ओबीसी और ईबीसी के छात्र हैं उनके लिए न्यूनतम अंक 50% होना चाहिए।
मतलब तीन विषय में दो में से दोनों में पचास पचास प्रतिशत होना चाहिए कम से कम। और जो आरक्षित वर्ग है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, उन अभ्यर्थियों के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंक चाहिए अलग अलग। इसके बारे में डिटेल में नीचे दिया गया है, इस पर भी डिस्कस करते हैं। तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के बारे में दिया हुआ है पॉइंट वन, उपयुक्त कंडिका के स्तंभ चार में अंकित किन्हीं दो विषयों में अलग अलग पचास या पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, जिसका स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा अथवा सब्सिडरी के रूप में स्नातक के तीन वर्षों में अथवा कम से कम दो वर्षों में अध्ययन किया गया हो। तो दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना है, यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी में ऑनर्स होना ज़रूरी नहीं है। आप जो बीएससी किसी भी विषय से किए हों, लेकिन आपका दो विषय होना चाहिए, इन तीन में से दो विषय होना चाहिए, या तो फिजिक्स या केमिस्ट्री, या केमिस्ट्री या बायोलॉजी भी हो सकता है, या फिजिक्स या बायोलॉजी। इन तीनों में से दो विषय में आपका पचास प्रतिशत अंक मिनिमम होना चाहिए, दोनों में पचास पचास प्रतिशत। और जो आरक्षित वर्ग है अनुसूचित जाति और जनजाति के विद्यार्थियों के लिए पैंतालीस प्रतिशत। तो आपको यह ध्यान रखना है कि इसमें ऑनर्स पेपर होना ज़रूरी नहीं है। आप जो ग्रेजुएशन किए हैं उसमें दो वर्ष दो वर्ष कम से कम इन विषयों को पढ़ना ज़रूरी है, तो इसको आप ध्यान से देख सकते हैं। दूसरा पॉइंट दिया हुआ है, प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान के अंतर्गत प्राणी शास्त्र एवं वनस्पति शास्त्र दोनों विषयों में से एक विषय में स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा अथवा सब्सिडरी के रूप में स्नातक के तीनों वर्षों में कम से कम दो वर्ष में अध्ययन किया गया हो और अलग-अलग पचास या पैंतालीस प्रतिशत अंक के साथ स्नातक की परीक्षा उत्तीर्णता हो, तो जीव विज्ञान में स्नातक माना जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर यदि आप जूलॉजी या मतलब दो ऑनर्स होते हैं, जूलॉजी और बॉटनी, तो इन दोनों विषय में किसी एक विषय में स्नातक स्तर पर यदि आप जूलॉजी से ऑनर्स किए हैं या वनस्पति शास्त्र बॉटनी से, तो इन दोनों विषयों से भी यदि आप किए हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। पॉइंट नंबर तीन है, अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। दोस्तों फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट होगा उस दिन तक आपको जो पासिंग सर्टिफिकेट मिलता है वो मिलना अनिवार्य होगा। नहीं तो ऐसा भी देखा गया है कि परीक्षा में पास होने के बावजूद भी यदि आपका डिग्री सर्टिफिकेट फॉर्म भरने का लास्ट डेट तक आप यदि आपका डेट पूरा नहीं हुआ है तो इस वैसे विद्यार्थियों की अब सदस्यता रद्द की जाती है। तो इसको ध्यान में रखिएगा कि आपका डिग्री पूर्ण होना चाहिए। पॉइंट नंबर चार है, उपयुक्त अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के अतिरिक्त अभ्यर्थियों को मैट्रिक, दसवीं कक्षा एवं इंटरमीडिएट कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना आवश्यक है। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको जो भरने के लिए झारखंड से मैट्रिक और इंटर होना आवश्यक है, परंतु यह है कि झारखंड राज्य की आरक्षण नीति से आच्छादित अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्था से तो दोस्तों इस पॉइंट में कहा गया है कि जो ये जो पॉइंट है सिर्फ जनरल वर्ग के लिए लागू होगा, जो अनारक्षित वर्ग के जो विद्यार्थी होंगे उनके लिए लागू होगा कि उनका झारखंड से दसवीं और बारहवीं करना अनिवार्य है। लेकिन आप यदि किसी आरक्षण का दावा करते हैं O B C, E W S या एस टी एस सी में, तो आप यदि झारखंड से बाहर भी दसवीं या बारहवीं किए हैं तो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। पॉइंट नंबर पाँच है, खेलकूद कोटा के अंतर्गत आरक्षण का दावा आरक्षण कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग झारखंड संकल्प संख्या सत्रह सौ उन्नीस दिनांक दो हज़ार सात द्वारा श्रेणी ख के पदों में सीधी नियुक्ति हेतु निर्धारित निम्न मानक के अनुसार अनुमान्य होगा। तो दोस्तों जो खेलकूद कोटा के अंतर्गत आरक्षण का दावा करेंगे उनके लिए यहाँ पर नियम लिखा गया है कि जो खेल के लिए खेल के सर्टिफिकेट से आरक्षण का दावा करेंगे उनके लिए क्या क्राइटेरिया है वो बता रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी अथवा उनसे संबंधित फेडरेशनों द्वारा आयोजित प्रतियोगिता में मेडल जीतना। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी या उनसे संबंधित जो फेडरेशन है उसके द्वारा जो आयोजित खेल आयोजित किए जाते हैं उसमें मेडल जीतना। दूसरा है भारतीय ओलंपिक संघ अथवा उससे संबद्ध फेडरेशनों द्वारा आयोजित राष्ट्रीय चैंपियनशिप स्तर की प्रतियोगिता, इसमें प्रथम स्थान यदि किए हैं और राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता इसमें यदि विश्व रिकॉर्ड है तो आप खेल कोटा के अंतर्गत आरक्षण का दावा कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद हम उम्र सीमा सीमा की चर्चा करते हैं। तो कौन इसकी उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए, तो तीनों पद के लिए सेम है। तो कितना न्यूनतम उम्र सीमा की गणना के हेतु संदर्भ संख्या मतलब एक एक दो हज़ार बाईस को कट ऑफ डेट मान के उम्र की गणना की जाएगी। तो इसका न्यूनतम उम्र जो है वो कितनी होगी, इक्कीस साल, और अधिकतम उम्र होगी अलग-अलग वर्ग के लिए अलग-अलग है। अनारक्षित वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर यानी ई डब्ल्यू एस के लिए पैंतीस वर्ष, अत्यंत पिछड़ा वर्ग मतलब बी सी वन और बी सी टू के लिए सैंतीस वर्ष, महिला के लिए अड़तीस वर्ष और अनुसूचित जनजाति की महिला और पुरुष के लिए चालीस वर्ष का उम्र रखा गया है। सभी कोटि के निःशक्त अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में दस वर्षों की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। दोस्तों जो भी कैटेगरी के यदि कोई निःशक्त विद्यार्थी हैं, जो दिव्यांग जिन्हें कहा गया है, तो उनको दस वर्ष का एक्स्ट्रा छूट दिया जाएगा। तो जैसे कि अनारक्षित वर्ग का पैंतीस वर्ष है तो इसमें और प्लस टेन ईयर करके जो उम्र होगा वो उसकी उम्र सीमा होगी। उसी तरह जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग का सैंतीस वर्ष है उसमें प्लस टेन करके इस निःशक्तता प्रमाण पत्र के साथ इस आरक्षण का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों बाकी इस तरह का नियम दिया गया होगा, दिया है, इसको आप जेएसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों जो सिलेबस और बाकी चीज़ों के बारे में है उसके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।